इंग्लिश कमेंटेटर साइमन डूल ने आउट ओफ फॉर्म दिल्ली के एपिटल्स के सलामी बल्लेबाज प्रित्वी शौ पर निशाना साधा है सुमबार को सनराइजर सहेधराबाद के खिलाफ के लिए मैच में प्रित्वी को टीम से बाहर किये जाने के बाद डूल ने कहा कि प्रित्वी शौ ने अपने गेम में सिच्चुईशन के अकॉर्डिंग चेंज ना करने की कीमत चुकाई इसके साथ डूल ने शौ के फ्रिटनेस पर भी सवाल उठाते है कहा कि शौ का ये सीजन खराब रहा लेकिन अगर उन पर गौर करने तो उनकी बॉडि लैंग्वेज आल सिपन से भरी हुई लगी डूल बोले कि हैदराबाद के इंगे स्ट मैच में शौ पूरे टाइम बैंच पर बैटे रहे और मुझे नहीं लगता कि वो 100% फिट है